हेलो स्टूडेंट्स, देखिए आज हम लोग जिस टॉपिक पर चर्चा करेंगे उसका शीर्षक है एटमॉस्फेरिक विंड्स, अर्थात वायुमंडलीय पवनें। तो जब पवनों की की बात होती है, कहने का मतलब जब पवनों के विषय में या विंड्स के विषय में हम लोग चर्चा करते हैं तो अपने मस्तिष्क में कुछ ना कुछ, जैसे पूर्व की क्लास ली गई उसके आधार पर भी देखा जाए और ऐसे सामान्य रूप से भी कुछ ना कुछ तथ्य मस्तिष्क में आते हैं कि वायुमंडलीय पवनें जो हैं किस प्रकार से चलती हैं, इनका स्वरूप क्या है। तो वास्तव में जो वायुमंडलीय पवनें हैं जो पूरे पृथ्वी के चारों तरफ अलग-अलग दिशाओं में चलती हैं और उनके स्वरूप में काफ़ी परिवर्तनशीलता देखी जाती है। तो ये वायुमंडलीय परिसंचरण का प्रतिरूप है। कहने का मतलब जो एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन पूरे पृथ्वी के चारों तरफ स्थित वायुमंडलीय संगठन में हो रहा है उसके प्रतिरूप है। अगर हम देखते हैं कि जो वायुमंडलीय परिसंचरण हो रहा है उसके पीछे मौलिक कारक क्या है, तो पूर्व में भी हमने चर्चा किया कि वायु दाब अंतर, कहने का मतलब कि प्रेशर डिफरेंस होता है, उसके कारण क्षेत्र विशेष की जब वायु गत्यात्मक हो जाती है तो उसको पवन कहते हैं। और इस ग्रेडियंट के कारण ही जितना कुछ परिसंचरण हो रहा है वायुमंडल के अंतर्गत वो संपादित होता है। तो जिस प्रकार का भी परिसंचरण हो रहा है वायुमंडल के अंतर्गत, अर्थात एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन हो रहा है, उसके अंतर्गत जब देखा जाता है तो इसमें काफ़ी विविधता है। चाहे वो क्षेत्र विशेष के संदर्भ में बात कर लें या समय विशेष के संदर्भ में बात कर लें, तो इनको देखते हुए भूवै जलवायु वैज्ञानिकों ने, किसने, जलवायु वैज्ञानिकों ने पूरे पृथ्वी के सतह पर जो वायुमंडलीय परतें हैं उनमें तीन प्रकार के परिसंचरण की बात की। प्राथमिक जो परिसंचरण होता है, कहने का मतलब जो प्राइमरी एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन होता है, इसमें कुछ विंड्स आती हैं जिनको कहते हैं परमानेंट विंड्स। परमानेंट विंड्स यानी स्थायी पवनें या ग्रही पवनें, प्लेनेटरी विंड्स, जिस पर आज मुख्य रूप से हम चर्चा करेंगे। और परमानेंट पवनों के साथ साथ जेट स्ट्रीम जो कि काफ़ी ऊपरी अपर, कहने का मतलब ऊपरी वायुमंडलीय सतह में चलती है, जैसे कहा जाता है क्षोभ मंडल और समताप मंडल का जो मध्य भाग है जिसको क्षोभ सीमा कहते हैं, उसके आसपास चलती हैं। इस पर भी अलग से हम चर्चा करेंगे। इसके बाद सेकेंडरी जो एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन है, अर्थात द्वितीय वायुमंडलीय परिसंचरण, जिसमें चक्रवात और प्रतिचक्रवात आते हैं, तो इन पर भी अलग से चर्चा होगी आपसे। इसके साथ साथ तृतीयक वायुमंडलीय परिसंचरण अर्थात टर्सरी एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन आता है, जिसमें लोकल विंड्स, कहने का मतलब हुआ स्थानीय पवनें तथा दैनिक पवनें चलती हैं। जैसे दैनिक पवनों में आप देखते हो कभी हवा पश्चिम से पूरब की ओर चलने लगती है, पूरब से पश्चिम की ओर चलने लगती है, तो कभी दक्षिण से उत्तर की ओर, कभी उत्तर से दक्षिण की ओर। तो ये जो पवनें होती हैं इनमें जो प्रेशर ग्रेडियंट होता है वो अस्थायी होता है, तुरंत परिवर्तित होता रहता है। और जो परमानेंट पवनें हैं उनमें प्रेशर ग्रेडियंट क्या होता है, पूरे वर्ष भर लगभग एक समान रहता है। और उसी प्रकार से जब सेकेंडरी एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन की बात करते हैं, जिसमें चक्रवात इत्यादि का निर्माण होता है, यानी साइक्लोन विकसित होते हैं, उनमें जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर ग्रेडियंट होता है उसमें कुछ स्थायित्व देखा जाता है कुछ समय के लिए, जिन पर जैसे जैसे टॉपिक में हम आगे बढ़ते चले जाएंगे आपसे चर्चा होती चली जाएगी। तो यहाँ सबसे पहले हमें बात क्या करनी है, एटमॉस्फेरिक विंड्स। तो यहाँ से हम क्या देखेंगे, विंड्स कहते किसे हैं, पवन कहते किसे हैं। तो पवन का स्वरूप क्या है, तो समान रूप से हम पवन को महसूस करते हैं, देखते नहीं हैं। और पवन एक ऐसा, कहने का मतलब अवयव है, जलवायु के संदर्भ में देखा जाए तो यह एक अवा, ऐसा अवयव या तत्व, एलिमेंट है या कारक है जिसके कारण संपूर्ण विश्व पर, संपूर्ण विश्व पर जितनी भी आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक क्रियाएं हो रही हैं उसको किसी न किसी रूप में प्रभावित करती है। ये पवनें, पवनों का जो संच-, संचरण होता है इसके आधार पर जलवायु तथा मौसमी दशाओं का निर्धारण होता है। और जलवायु और मौसमी दशाएं मानव के प्रत्येक क्रियाकलाप को, कहने का मतलब मानव के द्वारा जितनी भी क्रियाकलाप संपादित हो रही है कम या ज़्यादा उसको निश्चित रूप से प्रभावित करते हैं। तो सबसे पहले हमें देखना एक सामान्य सी का तथ्य है कि पवन कहते किसे हैं। अब सवाल ये है कि देखो, हर तथ्य को सब लोग समझते हैं, समझने का मतलब कि अपने हिसाब से उसको जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन दूसरों के सामने जब डिफ-, डिफाइन करना होता है तो प्रॉब्लम आती है। तो एक तो सामान्य स्थिति हो गई, दूसरे में जब आप तैयारी कर रहे हो, चाहे यूपीएससी की तैयारी करो या स्टेट पीएससी की तैयारी करो, करो या अदर कॉम्पिटिशन्स की तैयारी करो, तो जो टॉपिक हमारे लिए जाती है क्या होगी, मल्टी डायमेंशनल है। यूपीएससी के लिए भी बेनिफिशियल है, उतने ही बेनिफिशियल पीएससी के लिए है। और अदर वनडे एग्जाम आप देते हैं जहां बहुविकल्पी प्रकार के क्वेश्चंस आ रहे हैं, multiple choice type of questions हैं, वहां भी है। और इसके साथ साथ अगर आप विषय विशेषज्ञता की तरफ जा रहे हो, भूगोल के विषय के साथ आप net - jrf या अन्य जो लेक्चरर वगैरह की परीक्षा देते हैं तो वहाँ के लिए भी उतना ही ये महत्वपूर्ण है। तो जब हम किसी इंसिडेंट को या किसी प्रक्रिया का अध्ययन करते हैं तो सबसे पहले सामान्य स्वरूप आता है, और यह स्वरूप या जो जिस तत्व का हम अध्ययन करने जा रहे हैं, एटमॉस्फेरिक विंड यानी अर्थात वायुमंडलीय पवन, तो पवन तो हमारे डे टू डे लाइफ का क्या है, एक अभिन्न अंग है। अक्सर बोलते हैं आज हवा चल रही है, नहीं चल रही है, किस तरह से चल रही है, हवा गर्म है, आर्द्र है, उष्ण है, शीतल है, सारी बातें होती है। तो ये हवा होती क्या है? तो हवा तो क्या हो गया कि हवा चलती है, वहाँ सामान्य हम लोग सब शब्द लेते हैं, लेकिन यहाँ है एयर, और एयर के साथ हमको क्या करना है, विंड। ये हो गई वायु और ये हो गई पवन। तो अंतर क्या है? तो अंतर ये है कि क्षेत्र विशेष, किसी भी क्षेत्र विशेष की वायु यानी कहने मतलब एयर जब दाब प्रवणता के कारण गत्यात्मक हो जाती है तो उसे पवन कहते हैं। किसी भी क्षेत्र विशेष की एयर दाब प्रवणता के कारण गत्यात्मक हो जाती है तो उसे पवन कहते हैं। क्या होगी? डायनेमिक हो जाएगी। किसी कहीं भी एयर है वो क्या होगी? डायनेमिक हो गई। और डायनेमिक्स कैसे आया, गतिशीलता कैसे आई? तो दाब प्रवणता के कारण। तो दाब प्रवणता क्या होती है? तो जैसे वायुमंडलीय दाब की अगर हम बात करते हैं तो वायुमंडलीय दाब को हम आइसोबार लाइन से प्रदर्शित करते हैं। तो सपोज दैट आइसोबार लाइन वो लाइंस होती हैं जो क्षेत्र विशेष के समान वायु दाब वाले केंद्र या स्थानों को मिलाती हैं। तो इसको हम क्या कहते हैं? आइसोबार। क्या कहेंगे? आइसोबार। ठीक, समदाब रेखा, समदाब रेखा कहा जाता है। क्लियर। अब देखा कि आइसोबार लाइंस यहाँ ने हमने तीन दिखा दिया है आपको, एक और हम दिखा दे रहे हैं, चार मान लो सपोज दैट. ये आइसोबार लाइंस हैं जो किसी भी क्षेत्र विशेष में वायु दाब को प्रदर्शित कर रही हैं। और वायु दाब को कैसे प्रदर्शित किया जाता है? जो मानक जो हम यूनिट है उसमें हम क्या करते हैं, मात्रक में प्रदर्शित करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, इकाई को मिली बार। तो सपोज दैट कि यहाँ पर एक जो आइसोबार है इसकी जो दबाव है मान लिया आठ सौ अंठानवे मिली बार, ठीक, नौ सौ अंठानवे, और यहाँ पर हमने ले लिया एक हज़ार मिली बार, और यहाँ हम ले लिया एक हज़ार, हमने ले लिया एक हज़ार दो मिली बार, और यहाँ पर हमने ले लिया एक हज़ार चार मिली बार, एम बी मतलब मिली बार। तो इस तरह से क्रमशः बढ़ती चली जा रही हैं। अब देखा गया कि यहाँ पर जो स्थिति है ये क्या हो गया, अपेक्षाकृत लो प्रेशर हो गया, ठीक, और यहाँ पर क्या दिख रहा है हमें, हाई प्रेशर दिख रहा है। लो प्रेशर और हाई प्रेशर, यहाँ हाई प्रेशर हुआ और लो प्रेशर, तो इनके मध्य क्या हो गया, ताप तापमान के अंतर के कारण क्या हो गया, वायु दाब अंतर आ गया। तो यहाँ लो प्रेशर इधर हाई प्रेशर, तो इन इनके मध्य जो अंतर आ गया उसको हम कहते हैं प्रेशर ग्रेडियंट, अर्थात वायु दाब प्रवणता या दाब प्रवणता। और दाब प्रवणता के कारण अब हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर क्या चलेंगी, पवनें चलेंगी। तो इसके कारण यहाँ से क्या चलेंगी, पवनें आगे बढ़ेंगी। यानी कर यहाँ आपसे बात क्या की गई कि वायु दाब प्रवणता के कारण अगर क्षेत्र विशेष की वायु गत्यात्मक हो जाती है तो उसे पवन कहते हैं। क्या कहते हैं, जब डायनेमिक हो गई, एयर क्या हो गई, due to the pressure gradient dynamic हो गई तो उसको हम क्या कहेंगे, विंड कहेंगे। अब यहाँ ध्यान रखना है कि जो हवा क्षैतिज चल रही, हॉरिजॉन्टल चल रही है, वो तो विंड है, लेकिन विशेष परिस्थितियों में कभी-कभी वायु दाब प्रवणता में प्रेशर ग्रेडियंट आता है तो वो हवा क्या करती है, लंबवत चलती है, वर्टिकल। अगर ये इस तरह से कुछ सर्कुलेशन हो रहा है तो इसको कहा जाता है एयर करंट। ध्यान रखेंगे, कई बार ये क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स में, बहुविकल्पी प्रकार के जो प्रश्न आते हैं, मल्टीपल चॉइस टाइप के जो क्वेश्चन आते हैं उसमें कि दोनों में अंतर क्या है। अगर वायुदाब अंतर के कारण, प्रेशर ग्रेडियंट के कारण या वायुदाब प्रवणता के कारण हवा यदि क्षैतिज रूप से गत्यात्मक होती है तो उसे पवन कहते हैं। अगर वर्टिकल लंबवत अगर चलती है तो उसे हम क्या कहते हैं, एयर करंट, या हिंदी में इसको कहेंगे वायुधारा। क्या बोलेंगे, वायुधारा। अब इस प्रकार के सर्कुलेशंस के कारण, कहने का मतलब जो इस प्रकार का सर्कुलेशन हो रहा है, एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन हो रहा है, तो सर्कुलेशन कई प्रकार के, शुरू में बताया primary circulation, primary atmospheric circulation, secondary atmospheric circulation and tertiary atmospheric circulation. तो प्राइमरी एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन में परमानेंट विंड्स, जिस पर हम चर्चा करेंगे अभी, जेट जेट स्ट्रीम आएगी, एंड सेकेंडरी में cyclone, anti cyclone, and tertiary में लोकल एंड डे विंड्स आएंगी। कहने का मतलब कि जो स्थानीय पवनें होती हैं और दैनिक पवनें आती हैं वो होती हैं। तो सब पर क्रमगत हम लोग क्या करेंगे, चर्चा कर लेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो अब हम बात करने जा रहे हैं परमानेंट विंड। तो परमानेंट विंड कहाँ पर, भूसतह के ऊपर। जब हम पृथ्वी को देखते हैं तो इस पृथ्वी के ऊपर अलग प्रकार की तापमान पेटियां हमने देखा और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या हो गया, वायुदाब पेटियां बनी। तो वायुदाब पेटियों में हमने देखा कि विषुवत रेखा के पास निम्न वायुदाब है, फिर 30 से 35 अक्षांश पर क्या था, उच्च वायुदाब था, फिर 60 से 65 पर क्या था, क्या विकसित होता है हमने देखा था, निम्न वायुदाब, फिर उच्च वायुदाब। कहने का मतलब लो प्रेशर विषुवत रेखा पर, फिर इसके बाद सब ट्रॉपिकल रीजन में जब गए तो हाई प्रेशर, फिर टप पोल, सब पोलर रीजन में गए तो low pressure and polar region पर क्या हो गया, हाई प्रेशर। तो इस तरह से हमने देखा कि इस पृथ्वी के ऊपर जो धरातल के ऊपर एटमॉस्फेरिक पार्ट है, लोअर एटमॉस्फेरिक प्रेशर सॉरी पार्ट है, जिसको हम क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फीयर कहते हैं, इस पर कुछ स्थायी बेल्ट्स बने हुए हैं, लो प्रेशर, हाई प्रेशर, फिर हाई प्रेशर, फिर लो प्रेशर, जैसे बेल्ट्स जब बने हुए हैं तो इनमें परमानेंट प्रेशर ग्रेडियंट है। और जब परमानेंट प्रेशर ग्रेडियंट है तो हवाएं क्या करेंगी, हवा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलेगी। तो ये तो तापमान अंतर के कारण हो गया कि जहाँ तापमान उच्च है वहाँ पर प्रेशर क्या होगा, लो होगा, जहाँ तापमान कम है वहाँ पर क्या होगा, हाई हो जाएगा। लेकिन जो परमानेंट विंड्स हैं, जिन परमानेंट विंड्स की अभी हम नाम लेंगे, वो परमानेंट विंड्स इनके साथ साथ यानी प्रेशर ग्रेडियंट के साथ साथ जो कि वायुदाब के कारण विकसित हुआ और इसके विकास में तापमान के साथ साथ पृथ्वी की घूर्णन गति की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और इस भूमिका के कारण इन परमानेंट विंड्स में, जिसको प्लेनेटरी विंड्स कहा जाता है, इनमें विचलन देखा जाता है। और ये इनकी स्थिति और इनकी विचलनशीलता पूरे विश्व में ग्लोबल लेवल पर क्षेत्र विशेष के जो भी एरिया है वहाँ के क्लाइमेट और मौसम, कहने का मतलब क्लाइमेट एंड वेदर दोनों को क्या करती हैं, नियंत्रित करती हैं। तो इनको हम लोग देखते हैं। अब देखो जैसा कि हम लोगों ने देखा था, अब आप देखें ये स्थिति है। तो यहाँ पर हमने क्या किया कि जैसे जब बात हुई थी आपसे, और इसको समझ लें कि ये पूरा का पूरा क्षेत्र हमारे पास जो है ये इक्वेटोरियल रीजन है। क्या है इक्वेटोरियल रीजन, ध्यान रखें ये क्या है, इक्वेटोरियल रीजन है। तो यहाँ पर क्या है, लो प्रेशर बेल्ट है, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। इसके बाद जब हम यहाँ पर आ गए तो ये हो गया हमारा सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट, और ये हो गया फिर सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट, और फिर इसके बाद polar high pressure belt. Same उसी तरह से ये high pressure low pressure belt, then sub tropical high pressure belt, then इसके बाद फिर आ जाएगा हमारा sub polar low pressure belt and polar high pressure belts. अब यहाँ पर हमने क्या देखा कि जब इन बेल्ट्स को हम देखते हैं तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि यहाँ पर लो प्रेशर, यहाँ क्या हुआ लो प्रेशर, खूब ध्यान से देखें, यहाँ हाई प्रेशर, फिर यहाँ लो प्रेशर, और पुनः यहाँ क्या हुआ हाई प्रेशर। इसी तरह से यहाँ हाई प्रेशर, यहाँ लो प्रेशर और यहाँ हाई प्रेशर। अब ये प्रेशर कैसे बने हुए, पूर्व की क्लास में हमने खूब अच्छी तरह से चर्चा कर ली। तो अब यहाँ पर देखना low pressure high pressure low pressure high pressure. तो समान रूप से देखा गया कि जो ये प्रेशर बेल्ट विकसित हैं इनके मध्य क्या हो रही है, प्रेशर ग्रेडियंट। क्या हो रहा है, प्रेशर ग्रेडियंट, यानी वायुदाब प्रवणता। क्या विकसित हुई, वायुदाब प्रवणता, वायुदाब प्रवणता। यहाँ भी वायुदाब प्रवणता, यहाँ भी वायुदाब प्रवणता और यहाँ भी वायुदाब प्रवणता। तो सामान्यतः जो पवनों की स्थिति है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर, तो जो परिस्थितियां हैं, तो अगर यहाँ पर हाई प्रेशर है तो पवन किधर आएगी, इधर आनी चाहिए, इधर से कहाँ जाएगी, इधर जाएगी, और इधर से कहाँ जाएगी, इधर जाएगी, और पुनः यहाँ से कहाँ जाएगी, इस साइड में जाएगी, क्योंकि यहाँ लो प्रेशर है। फिर यहाँ पर लो प्रेशर से हाई प्रेशर से लो प्रेशर की, फिर हाई प्रेशर से लो प्रेशर, ये स्थिति होनी चाहिए। तो इस संदर्भ में ही क्या हुआ, जैसे कि ये परमानेंट वायुदाब पेटियां विकसित हुई, इनमें प्रेशर ग्रेडियंट है, तो समान रूप से ये परिस्थिति ऐसे देखी गई। लेकिन जो प्लेनेटरी विंड है जिनकी हम बात करने जा रहे हैं, यहाँ पर जो परमानेंट विंड्स विकसित होने जा रही हैं इनके डायरेक्शन में क्या है, काफ़ी अंतर है। तो पहले तो हमें दिमाग में रखना है कि low pressure high pressure low pressure high pressure, ये लो प्रेशर हाई प्रेशर में तापमान के साथ साथ पृथ्वी की घूर्णन गति की प्रमुख भूमिका है।
तो यहाँ पर हमें देखना है कि पृथ्वी पर दो प्रकार के विशेष प्रकार के कारक जो होते हैं इनको प्रभावित करते हैं। जब पृथ्वी घूर्णन करती है, पृथ्वी घूर्णन करती है तो दो प्रकार के बल यहाँ उत्पन्न होते हैं। एक होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अर्थात अपकेंद्रीय बल, जिसको विक्षेपण बल भी कहते हैं। अपकेंद्रीय बल अर्थात इसको हम क्या कहेंगे, विक्षेपण बल भी कहते हैं, जहाँ से हवाएं क्या होती है, दूर विस्थापित होती है। और दूसरा होता है अभिकेंद्रीय बल अर्थात सेंट्रीफ्यूटल सेंट्रीपिटल फोर्स, उसके कारण हवाएं क्या होती हैं, केंद्र की ओर खींच जाती हैं। तो जितनी भी हवाएं अब यहाँ पर हम देखेंगे तो एक हवा यहाँ पर विकसित होगी जो कि सेंट्रीपिटल फोर्स के कारण पृथ्वी की घूर्णन गति का साथ देगी। तो यहाँ पर जो है पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण ध्यान रखना, आपको समझना है, यहाँ पर एक पवन चलेगी, यहाँ पर क्या है, एक पवन चलेगी और वर्ष भर ये क्या करती है, पश्चिम से पूरब की ओर चलती है, पश्चिम से पूरब की ओर चलती है, जैसे पृथ्वी का रोटेटर रोटेटरी डायरेक्शन है। तो इस पवन को नाम दे दिया गया इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज। ध्यान रखेंगे, इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज अर्थात विषुवत रेखीय पछुआ पवनें, इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज। तो ये वर्ष भर क्या करती हैं, पश्चिम से पूरब की ओर चलती हैं। और पूर्व की क्लास में हमने चर्चा भी की थी आपसे, और यहाँ भी मैं चर्चा करूं कि पृथ्वी जब यहाँ पर घूर्णन गति कर रही है, घूम रही है, तो यहाँ से हवाओं का विक्षेपण होता है। जैसे बताया था कि इस तरह से पृथ्वी अगर यहाँ से घूम रही है पश्चिम से पूरब की ओर, इस एंटी क्लॉकवाइज, तो हवाएं यहाँ पर आकर क्या होती है, दोनों तरफ विक्षेपित होती हैं। और ये विक्षेपित हवाएं, कहने का मतलब जो ये केंद्र प्रसारित हवाएं हो रही हैं, किसके कारण, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण, तो ये दोनों तरफ विस्थापित होती हैं। और विस्थापित होने के कारण, कहने का मतलब यहाँ पर ये हवाएं विस्थापित होंगी इधर और इधर, और ये आकर लगभग 30 से 35 अक्षांशों पर बैठ जाएंगी दोनों गोलार्धों में। और जब 30 से 35 अक्षांशों पर बैठती है तो यहाँ पर विकसित होता है हाई प्रेशर बेल्ट। अब देखो यहाँ हाई प्रेशर बेल्ट विकसित हो गया, यहाँ हाई प्रेशर बेल्ट विकसित हो गया। तो जब ये नीचे पवनें आएंगी तो फिर ये विक्षेपित होगी, और प्रेशर ग्रेडियंट के कारण, प्रेशर ग्रेडियंट के कारण इनको कहाँ जाना होगा, लो प्रेशर की तरफ, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। तो ये जो हमने डायरेक्शन दे दिया कि इस पवन को, इस पवन को इधर आना चाहिए, हाई प्रेशर से कहाँ जाएंगी, लो प्रेशर की तरफ। कहाँ जाएंगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, और इधर से भी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ आएंगी। लेकिन स्थिति क्या होती है कि यहाँ पर एक बल काम करता है, यहाँ पर भी आप देखो हाई प्रेशर से लो प्रेशर, यहाँ से भी हाई प्रेशर से लो प्रेशर, और यहाँ से हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ आएंगी। लेकिन यहाँ पर एक कारक कार्य करता है, पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण।
जो विक्षेपण बल उत्पन्न होता है, डिफ्लेक्शन फोर्स, विक्षेपण फोर्स बोले तो डिफ्लेक्शन फोर्स, उसके कारण हवाओं की गति और दिशा, बेसिकली दिशा दोनों गोलार्धों में परिवर्तित हो जाती है और वो प्रभाव गति को नहीं प्रभावित करेगा बल्कि दिशा को, और इसके कारण उत्तरी गोलार्ध में हवा अपने डायरेक्शन जिधर वो जा रही है उसके दाहिनी ओर मुड़ जाती है और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं ओर मुड़ जाती है। और इस प्रकार के रोटेटरी डिफ्लेक्शन का जो इफेक्ट है इसका अध्ययन, कहने का मतलब घूर्णन गति के कारण जो डिफ्ले डिफ्लेक्शन हो रहा है, केंद्र प्रसारण हो रहा है, इसका अध्ययन सर्वप्रथम फ्रांसीसी विद्वान जी जी कोरियालिस ने किया। किसने किया? जी जी कोरियालिस ने। जी जी कोरियोलिस ने। कहाँ के थे ये? फ्रांस के थे, भौतिक शास्त्री थे। इन्होंने अध्ययन किया और अध्ययन के पश्चात बताया कि कोरियालिस प्रभाव के कारण या डिफ्लेक्शन फोर्स के कारण, अपकेंद्रण बल के कारण या एक तरह से कहा जाए केंद्र प्रसारित बल के कारण, जिसको कोरियालिस बल या कोरियालिस प्रभाव कहा गया, इसके कारण हवाएं दक्षिणी उत्तरी गोलार्ध में अपनी दाहिनी ओर और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं ओर क्या होती हैं, डिफ्लेक्ट हो जाती हैं, मुड़ जाती हैं। और इस प्रकार से विशिष्ट प्रकार की परमानेंट पवनों की उत्पत्ति होती है। जैसे ये पवन आई तो ये इधर चली जाएगी और ये इधर आ गई तो इसका दाहिना इधर हुआ, ये इसका आया तो इसका दाहिना इधर हुआ। इधर अपनी बाईं तरफ ध्यान रखना, बाईं की तरफ ये हो गया, इसका बायां इधर हो गया, यानी लेफ्ट साइड, और इसका कहाँ हो गया, लेफ्ट इधर हो गया। तो इस तरह से क्या होती है, डिफ्लेक्ट हो जाती हैं। और इस डिफ्लेक्शन के कारण जो परमानेंट विंड्स विकसित हुई पूरे ग्लोब के ऊपर, जिनको ग्रही पवन या प्लानिटरी विंड कहा गया, वो चार प्रकार की हुई। पहला तो अभिकेंद्रीय बल के कारण उत्पन्न हुई, जिसको कहा गया इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज। इसके बाद जो ये पवन दिख रहे हैं आपको, जो यहाँ मान लो ये भूमध्य रेखा हो गया, विषुवत रेखा, ये 30 से 35 अक्षांश और ये 60 से पैंसठ अक्षांश, नॉर्थ नॉर्थ आप ले लेंगे, नॉर्थ इधर नॉर्थ इधर, और ये 90 डिग्री बोले तो नॉर्थ पोल हो गया, क्लियर। और इधर जब हम आ गए तो ये तो इक्वेटर हो गया, <coughs> सॉरी, ये 30 से 35 आपका साउथ हो गया और ये 60 से पैंसठ क्या हो गया, साउथ हो गया, और फिर यहाँ नॉर्थ पोल। तो इस तरह से विकसित होंगी। तो जो पवन यहाँ पर चली, कहने का मतलब जो परमानेंट पवन, एक परमानेंट पवन तो पृथ्वी के अभिकेंद्रीय बल के कारण आई, कहने का मतलब सेंट्रीपिटल फोर्स के कारण जो उसका साथ दे रही है और वर्ष भर इसके सहारे चलती है, जिसको डोल्डरम रीजन कहा गया। खूब अच्छी तरह से आपसे मैंने बात कर ली थी। इसके बाद यहाँ पर जब हम आए तो यहाँ पर जो पवनें हैं इधर आनी चाहिए, लेकिन डिफ्लेक्ट हो गई। डिफ्लेक्ट होने के बाद ये दाहिनी की तरफ, दाहिने तरफ मुड़ गए, राइट एंगल, राइट साइड में क्या होती है, डिफ्लेक्ट हो रही थी। इन पवन को नाम दिया गया ट्रेड विंड। क्या नाम दिया गया? ट्रेड विंड पर भी चर्चा करेंगे, ट्रेड विंड्स।
यहाँ भी क्या है, ट्रेड विंड्स। और जो तीस यानी पैंतीस से साठ के मध्य इनको नाम दिया गया वेस्टर्लीज, वेस्टर्लीज। यहाँ भी क्या हो गई, वेस्टर्लीज हो गई। और जो ये पवन आ गई इसको नाम दिया गया पोलर विंड। क्या नाम दिया गया, पोलर विंड। इस प्रकार से चार परमानेंट पवनों का अस्तित्व देखा जाता है भूमंडल के ऊपर। कौन, पहली क्या है, equatorial westerlies, trade winds, westerlies and polar winds. अब ये पवनें कैसे चलती हैं, इनकी दिशा क्या है और किस प्रकार से ये क्षेत्र विशेष के जलवायु और मौसम को कंट्रोल करती हैं, उस पर हम क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले ये तो आपको समझा दिया गया कि इस तरह से डिफ्लेक्ट होती हैं, अपने राइट साइड अपने लेफ्ट साइड कैसे डिफ्लेक्ट होती हैं, तो due to the rotatory effect of the earth, जिसको नाम क्या दिया गया डिफ्लेक्शन फोर्स, जिसका अध्ययन सबसे पहले किसने किया, जीसी कोरियालिस ने, सॉरी जीजी कोरियालिस ने, फ्रांसीसी विद्वान थे, इसलिए इसको कोरियालिस बल और कोरियालिस प्रभाव कहा जाता है। वास्तव में कोरियालिस प्रभाव है क्योंकि यह प्रभाव पवन की गति को कभी नहीं प्रभावित करेगा, नहीं वेग को, सिर्फ डायरेक्शन को क्या करता है, परिवर्तित कर देता है। और ये किसके कारण हुआ, पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण विकसित हुआ है। और कोरियालिस बल का अगर प्रभाव हम देखते हैं तो ध्रुवों पर, पोल पर सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि वहाँ पर डिफ्लेक्शन सबसे ज़्यादा होता है। और आइडियली, आदर्शतः एकदम विषुवत रेखा पर डिफ्लेक्शन फोर्स शून्य होगा, ध्यान रखेंगे। डिफ्लेक्शन फोर्स क्या होगा, शून्य होगा। कभी अगर प्रसंग आएगा तो सिर्फ कोरियालिस बल ही आपको क्या करूंगा, डिटेल एक क्लास में लेकर समझा दूंगा, लेकिन अभी दिमाग में ये रखें कि यह डिफ्लेक्शन फोर्स है, पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण आया। इसका अध्ययन सबसे पहले जीजी कोरियालिस ने कहा था, इसलिए इसको कोरियालिस प्रभाव या कोरियालिस बल कहते हैं। ये ये पवनों की वेग को नहीं बल्कि दिशा को क्या करती है, प्रभावित करती है। और इस डिफ्लेक्शन के कारण क्या होता है, दक्षिणी गोलार्ध में पवन अपने दिशा के दाहिनी ओर राइट साइड में डिफ्लेक्ट हो जाएगी, मुड़ जाएगी, और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं साइड मुड़ जाती है। इस तरह से विभिन्न प्रकार के ग्रही पवन यानी परमानेंट पवनों का विकास होता है। कहाँ पर, पृथ्वी के सतह के ऊपर, यानी वायुमंडलीय भाग है उसके ऊपर। और ये क्षेत्र विशेष की जलवायु और मौसम को पूर्णतः नियंत्रित करती हैं। अब एक एक करके हम बात करते हैं। तो ये तो समझा दिया। अब आप देखो, ये डायग्राम आप देखो, ये है इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज यानी विषुवत रेखीय पछुआ पवने। अब ये विषुवत रेखीय पछुआ पवने क्या करती हैं, वर्ष भर, इसके विषय में थोड़ा सा आप दिमाग में रखें, वर्ष भर पश्चिम से पूरब की ओर, अर्थात पृथ्वी की घूर्णन गति की दिशा का क्या करती, अनुसरण करते हुए पश्चिम से पूरब की ओर अति मंद गति से प्रवाहित होती है। क्या, स्लोली स्लोली।
और यहाँ चूंकि वर्ष भर एक गति से चलती हैं और एक जैसा मौसम या जलवायु रहती है तो इसको नाम क्या दिया गया, डोल्ड्रम। बात हो चुकी है एटमॉस्फेरिक प्रेशर बेल्ट में डोल्ड्रम रीजन। और एक तथ्य और ध्यान रखें, जितनी भी परमानेंट पवन आप देख रहे हो, equatorial wind, trade winds, westerlies and polar winds, ये सारी पवनें अगर आइडियली देखा जाए तो इनका अस्तित्व सिर्फ महासागरीय सतह पर होता है, न कि धरातलीय भाग पर। ये ध्यान रखना, कई बार यूपीएससी में भी क्वेश्चन पूछा गया, पीएससी ने पूछा और अदर एग्जामिनेशंस ने भी क्या किया, इस क्वेश्चन को लिया। तो यहाँ ध्यान रखें कि परमानेंट पवनें सागरी सतह पर समान रूप से चलती हैं, कहीं-कहीं अति प्रचंडता के साथ चलती हैं और स्थलीय भाग पर ये विलोप हो जाती हैं, समाप्त हो जाती हैं, क्योंकि स्थलीय भाग में प्रवृत्तियां परिवर्तनशील होती हैं। और वायुदाब पेटियों के संदर्भ में भी मैंने बताया था कि वायुदाब पेटियां जो परमानेंट हैं, जिनकी हमने बात किया, चाहे equatorial low pressure bolt belt हो, sub tropical high pressure belt हो, फिर sub polar low pressure belt हो, या फिर high pressure polar high pressure belt हो, इनका वास्तविक प्रभाव या वास्तविक कहा जाए कि रियल एग्जिस्टेंस कहाँ होता है, एट द सी सरफेस, सागरी सतह पर होता है, धरातल पर नहीं होता, क्योंकि धरातल पर तापमान में अति तीव्रता से परिवर्तनशीलता देखी जाती है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर ग्रेडियंट देखा जाता है तो चेंज हो जाते हैं और धरातल के स्वरूप भी इसको परिवर्तित करने में मूल सहायक भूमिका निभाते हैं, तो ये ध्यान रखेंगे। अब देखो, इस पवन की जब हम बात करें इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज, तो ये एक तो इसकी दिशा कई बार पूछा गया, सामान्य जो कंपटीशन होता है दिशा क्या होती है, पश्चिम से पूर्व। अब जब बड़े कंपटीशन आप देते हैं जैसे यूपीएससी, यूपीएससी में क्या कहा जाता है, कंसीडर द फॉलोइंग सेंटेंसेज, निम्नलिखित तथ्यों पर ध्यान दीजिए या वाक्यों पर, और एक दो तीन चार पाँच तक वाक्य दे दिए जाते हैं, पूछे जाते हैं इनमें से कौन सा कथन सत्य है या असत्य है, रॉन्ग राइट देखा जाता है, ट्रू फॉल्स। तो इसमें देखा जाता है कि चलो नंबर एक हुआ, इसकी दिशा तो हुई पश्चिम से पूरब की ओर, किसके कारण, घूर्णन गति के कारण। अब इसमें जो बल लग रहा है वो क्या लग रहा है, सेंट्रीपिटल फोर्स। ध्यान रखेंगे सेंट्रीपिटल फोर्स के कारण वर्ष भर प्रवाहित होती रहती है, पूरे वर्ष चलती रहती हैं। और डोल्ड्रम रीजन और डोल्ड्रम रीजन में बताया कि यहाँ पर सब जब उष्णता ज़्यादा होती है, रेडिएशन ज़्यादा होता है, तो ये रेडिएशन लंबवत गति करता है कन्वेक्शनल करंट के रूप में, जिसके कारण ऊष्मागतिक परिवर्तन बहुत ज़्यादा देखा जाता है। तापमान के कारण ऊष्मागतिक परिवर्तन बड़ी तीव्रता से होता है, कन्वेक्शनल करंट बन जाती हैं, संवहनी धाराएं बनती हैं और ये ऊपर की तरफ जाती हैं, तो वहाँ पर इस पूरे क्षेत्र में क्या होता है, एडियाबेटिक टेम्परेचर चेंज होता है, रुद्धोष्म तापमान परिवर्तन होता है। दोपहर के बाद पूरे वर्ष, थ्रू आउट ईयर, पूरे वर्ष में दोपहर के बाद गरज और चमक के साथ मूसलाधार वर्षा होती है और इस क्षेत्र में वर्ष भर उष्णता आर्द्रता रहती है और ये पूरे डोलड्रम रीजन में शीत ऋतु का अभाव देखा जाता है। ये पूर्व में भी हमने चर्चा किया। तो ये वेस्टलीज, इक्वेटोरियल वेस्टलीज की कहानी आपको बताई गई। इसके बाद हम देखते हैं ट्रेड विंड्स। तो ट्रेड विंड्स कहाँ चलती हैं? तो 5 से 30 अक्षांशों के मध्य, 5 to 30 latitude, between 5 to 30 latitude in both hemisphere. अब यहाँ पर चूंकि यहाँ से जो विक्षेपित पवनी यहाँ बैठी तो हाई प्रेशर बेल्ट्स बना, जिसके विषय में हमने खूब बातें की आपसे, सब ट्रॉपिकल बेल्ट्स। अब वहाँ से पवनी कहाँ जाना चाहिए? लो प्रेशर की तरफ। तो लो प्रेशर इसको कहाँ दिख रहा है? दिखने का मतलब कि कहाँ पर स्थित है? तो एक तो भूमध्य, भूमध्य रेखा पर, दूसरा सब ट्रॉपिकल, सब सॉरी <clears throat> भूमध्य रेखा पर, दूसरा सब पोलर रीजन में। तो ये जैसे जाती है वहाँ पर बाइफर्केट हो जाती हैं। जैसे आप दौड़ते हो, हवा क्या होती है आपके शरीर के दोनों तरफ क्या होती है, बाइफर्केट हो जाती है, द्विविभाजन होता है। उसी तरह से इनका भी द्विविभाजन हुआ। तो ये कहाँ जाना चाहिए? इधर लो प्रेशर, इधर लो प्रेशर। लेकिन कोरियालिस बल के कारण, जैसा कि बताया कि कोरियालिस बल के कारण ही क्या हो गई, अपनी दाहिनी ओर अपनी बाईं ओर। जैसे कहा गया कि यहाँ पर ये आई पौने, तो यहाँ पर ये है, और यहाँ पर ही क्या हुआ, लो प्रेशर, यहाँ पर क्या हो गया, लो प्रेशर। ऐसे समझें कि यहाँ पर क्या हुआ, लो प्रेशर, यहाँ पर लो प्रेशर दिख रहा है। तो ये यहाँ से क्या आनी चाहिए, यहाँ आनी चाहिए, और ये यहाँ से कहाँ जानी चाहिए, बाइफर्केशन के बाद इधर, ठीक, लो प्रेशर, लो प्रेशर। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, कोरियालिस प्रभाव के कारण इसमें डिफ्लेक्शन होगा, तो ये अपनी दिशा के दाहिनी ओर, कहने का मतलब ये क्या होगी, अपनी दिशा की दाहिनी ओर, तो ये चली, और ये अपनी दिशा के क्या होगी, दाहिनी ओर चलेगी, तो इधर आ जाएगी। तो इस प्रकार से दोनों गोलार्धों में पहले हम व्यापारिक पवनों की बात करें, ये विकसित हुई, तो ये व्यापारिक पवन जो है इसकी दिशा क्या, सामान्यतः कई बार पूछा गया। तो दक्षिणी गोलार्ध और उत्तरी गोलार्ध में दिशा क्या है, south hemisphere and north hemisphere में इनकी डायरेक्शन क्या है। तो पहले नॉर्थ हेमिस्फीयर में देखते हैं, तो नॉर्थ हेमिस्फीयर में अगर देखने की हम कोशिश करते हैं तो यहाँ क्या हुआ, नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट, और इसको बार बार आप तैयार करेंगे। और यहाँ क्या हो गया, यहाँ उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम, और यहाँ क्या हो गया, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर होगी। तो कई कंपटीशन में दिशा भी पूछी जाती है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। और ये जब चलती हैं तो कहाँ प्रभावित करेंगी, तो जो व्यापारिक पवनें हैं ये महाद्वीपों के पूर्वी भाग को प्रभावित करती हैं। किस पर, Eastern part of the continent, महाद्वीपों के पूर्वी भाग को प्रभावित करती हैं। यही कारण है कि महाद्वीपों के पूर्वी भाग पर मौसम परिवर्तित होता रहता है। और वास्तव में अगर भारत या पूरे एशियाई महाद्वीप के संदर्भ में आप बात करो, दक्षिणी पूर्वी एशिया के संदर्भ में या दक्षिणी एशिया के विषय में बात करो, तो हमारे यहाँ पूरी आर्थिक जीवन का आधार क्या है? मानसून। और मानसून इन्हीं व्यापारिक पवनों का संशोधित स्वरूप है। ये व्यापारिक पवनें ही समय विशेष में, ऋतु विशेष में मानसूनी पवने को, पवनों के रूप में संशोधित और परिमार्जित होकर, कहने का मतलब मॉडिफाइड होकर आती हैं और क्षेत्र विशेष में वर्षा करती हैं। तो ये महाद्वीपों के पूर्वी भाग को प्रभावित करेंगी, पश्चिमी भाग को नहीं, क्योंकि पश्चिमी भाग से ये दूर चली जाती हैं। तो यही कारण है कि इस लैटिट्यूड में दोनों तरफ आप देखो, इस लैटिट्यूड में पश्चिमी भाग पर रेगिस्तानों का विकास है, क्योंकि वहाँ से जब चली जाती है तो शुष्कता आ जाती है। अभी एक अलग से एप्लीकेबल डायग्राम आपके सामने प्रस्तुत करूंगा अभी लास्ट में, क्लियर। अब देखो ट्रेड विंड नाम क्यों दिया गया, तो जो ट्रेड शब्द है ये जर्मनी, जर्मन शब्द लिया गया, जिसका मतलब है a path without, without restriction, a path without, without restriction, कहने का मतलब निर्दिष्ट पथ। तो इसके सहारे प्राचीन काल में लोग क्या करते थे, इसके सहारे व्यापार करने की जो पानी की जहाज है उसको लेकर चलते थे, तो उसको रोइंग करने का मतलब ज़्यादा उसको खेने, खेने का मतलब समझ गए ना, रोइंग करने में बहुत ज़्यादा उनको एनर्जी नहीं वेस्ट करनी पड़ती थी, अपना चप्पू चलाते हुए धीरे धीरे चले जाते, इसलिए इसको नाम क्या दे दिया गया, ट्रेड विंड। ट्रेड का मतलब होता है निर्दिष्ट पथ, अ पाथ विदाउट रिस्ट्रिक्शन, बिना रुकावट का एक रास्ता, क्लियर। तो ये ट्रेड विंड्स की दिशा क्या है दोनों गोलार्धों में, और महाद्वीपों के किस भाग को प्रभावित करती है और महासागरों के किस प्रभाव को, भाग को प्रभावित करती हैं और किस प्रकार से क्षेत्र विशेष की जलवायु को नियंत्रित करती है, क्लियर। इसके बाद दूसरी जो विंड है ये पछुआ पवने, तीसरे नंबर की पछुआ पवने हैं। तो ये पछुआ पवने जो हैं डिफ्लेक्शन के कारण देखें आप, तो ये महाद्वीपों के पश्चिमी भाग को प्रभावित करेंगी। तो वेस्टर्लीज की अगर डायरेक्शन हम देखते हैं, वेस्टर्लीज की अगर हम डायरेक्शन देखने की कोशिश करते हैं यहाँ पर, तो आप देखो उत्तरी गोलार्ध में क्या है, साउथ वेस्ट से कहाँ चली गई, नॉर्थ ईस्ट तक, नॉर्थ ईस्ट तक। और यहाँ पर इसकी क्या होगी, उल्टी हो जाएगी, कहाँ होगी, नॉर्थ, नॉर्थ वेस्ट से कहाँ चलेंगी, साउथ ईस्ट की तरफ। तो ये डायरेक्शन याद करना, अक्सर ये पूछा गया है। और ये पछुआ पवने एक ऐसे डायनेमिक्स को जन्म देती हैं। यहाँ पर जैसे सब पोलर रीजन हमने देखा तो यहाँ ध्रुवीय पवनें मिलती हैं या पछुआ पवनें, तो ये पछुआ पवनें उष्ण आर्द्र हैं, हॉट एंड ह्यूमिड होती है, महासागर की तरफ से चलती है तो अपेक्षा के गर्म होती हैं, और इधर से आने वाली जो पवनें होती हैं ध्रुवीय पवनें अपेक्षा की शीतल होती हैं, कोल्ड होती हैं, और दोनों जब मिलती हैं तो वाताग्र का निर्माण करती है। किसका निर्माण करती है? फ्रंट का। और यहाँ साइक्लोनिक एक्टिविटी शुरू हो जाती है। तो जो रेड कलर यहाँ सब पोलर रीजन में देख रहे हो ये वो रीजन है जहाँ पर टेम्परेट साइक्लोन विकसित होते हैं। क्या विकसित होते हैं? टेम्परेट साइक्लोन। और यहाँ भी वर्ष भर वर्षा करती है, जैसे कि वेस्टर्लीज, इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज के कारण यहाँ वर्ष भर वर्षा होती है। यहाँ पर वर्षा क्या होती है? कन्वेक्शनल टाइप। कन्वेक्शनल टाइप बोले तो संवहनी वर्षा होती है, प्रतिदिन होती है। और यहाँ पर भी, यहाँ पर जो रेड कलर आप देख रहे हैं यहाँ भी वर्ष भर वर्षा होती है, लेकिन यहाँ वर्षा का टाइप्स क्या है? साइक्लोनिक रेनफॉल होगा, साइक्लोनिक प्रेसिपिटेशन होगा, यानी चक्रवाती वर्षा होगी। तो इनके कारण ये पेटी निर्मित होती है, बात भी हमने किया था। अब ये पवने जो हैं, चूंकि यहाँ पर देखो धीरे धीरे जैसे भूमध्य रेखा से विश्व, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर हम बढ़ेंगे, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ेंगे तो डिफ्लेक्शन जो इफेक्ट था या फोर्स था वो बढ़ेगा। ध्रुवों पर सबसे ज़्यादा होता है तो इनकी स्पीड बढ़ जाती है। तो ये जो पवने पछुआ पवने अपनी प्रचंडता के लिए जानी जाती हैं। किसके लिए? अपनी एनर्जी के लिए, इंटेंसिटी के लिए, अपने कैटास्ट्रोफिक जो नेचर होता उसके लिए जानी जाती है, प्रचंडता के लिए बड़ी तीव्रता से चलती है। लेकिन उत्तरी गोलार्ध में स्थलीय भाग होने के कारण ये उतना ज़्यादा प्रचंड नहीं हो जा हो पाती हैं, लेकिन दक्षिणी गोलार्ध में ये अत्यधिक प्रचंड होती हैं। तो दक्षिणी गोलार्ध में जब यहाँ प्रचंड हो जाती हैं, कहने का तात्पर्य ये यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर अत्यधिक प्रचंड हो जाएंगी तो प्रचंडता का कारण क्या है? ये ये क्षेत्र आप देखो, ये पछुआ पवने हैं, यहाँ अत्यधिक क्या होंगी, ये शक्तिशाली हो जाती हैं, और यहाँ शक्तिशाली नहीं हो पाती हैं। कारण क्या है? ये लैंड मास आ गया पूरा, तो यहाँ अपनी प्रचंडता के लिए जानी जाती है। तो यहाँ पर जो नाविक लोग थे प्राचीन काल में चलते थे, या जो एक्सप्लोरेशन का एज था, अभियानों का दौर था, उस समय उनको नाविकों को परेशानी होती थी। तो उन नाविकों ने इसकी प्रचंडता के स्वरूप को प्रदर्शित करने के अलग अलग नाम दे दिया। 40 डिग्री लैटिट्यूड यानी 40 डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड पर इसको नाम दिया गया गरजती चालीसा। क्या नाम दिया गया? गरजती चालीसा, रोरिंग फोर्टी। नाम क्या दिया गया 40 अक्षांश के पास इसको? रोरिंग फोर्टी। यहां देख ले, 40 अक्षांश के पास दक्षिणी गोलार्ध में इसका नाम दिया गया गरजती चालीसा। चालीसा।
रोरिंग फोर्टीज, या इसको वीर पछुआ पवन भी कहते हैं, ब्रेव वेस्ट विंड या वेस्टलीज। या ध्यान रखें, गरजती चालीसा को क्या बोलते हैं? वीर पछुआ पवने, कहीं कहीं पूछ दिया जाता है। इसके बाद प्रचंड पचासा, पचास के पास नाम दिया गया प्रचंड पचासा, फ्यूरियस फिफ्टी, और साठ डिग्री के पास इसका नाम दिया गया चीखता साठा या चीखती साठा, चीखती या चीखता साठा, श्रीकिंग सिक्सटी, सिक्सटीज। तो ये नाम याद रखेंगे। तो ये हवाएं जो हैं पछुआ पवनें अपनी प्रचंडता के लिए जानी जाती है। उनकी प्रचंडता कहाँ देखी जाती है? साउदर्न हेमिस्फीयर में, दक्षिणी गोलार्ध में। तो कई बार पूछा गया। और ये पवनें महाद्वीपों के पश्चिमी भाग को प्रभावित करेंगे। जैसा कि आपने देखा कि जो व्यापारिक पवनें थे पूर्वी भाग को प्रभावित करेंगी और किसको करेंगे? पश्चिमी भाग को। और ये ध्रुवीय पवनों से मिलने के पश्चात यहाँ पर वाताग्र का निर्माण करती है। किसका निर्माण करती है? फ्रंट का, जो कि वर्ष भर चक्रवात की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी होता है। इन क्षेत्रों में वर्ष भर टेम्परेट टेम्परेट साइक्लोन विकसित होता रहता है, जिससे वर्ष भर क्या होती है? वर्षा होती है। ध्यान रखना। और ये पेटी लो प्रेशर बेल्ट कैसे हुई? पूर्व की क्लास में हमने बताया था कि जब दोनों पवनें आपस में टकराती हैं, कौन? वेस्टर्लीज एंड पोलर विंड, तो अत्यधिक मात्रा में क्या करती हैं? एनर्जी को रिलीज करती है। इस कारण ये भाग शीतल होने के बावजूद भी निम्न वायु दाब की पेटी में परिवर्तित हो जाता है, जो कि वाताग्र और चक्रवात की उत्पत्ति के लिए मौलिक कारक है। क्लियर? तो ये हो गया आपका क्या? पछुआ पौने। तो पछुआ पौने दक्षिण गोलार्ध में अपनी प्रचंडता के लिए जानी जाती है। चालीस अक्षांश पर क्या बोलते हैं? गरजती चालीसा, रोरिंग फोर्टीज या वीर पछुआ पौने, वीर ब्रेव वेस्ट विंडीज, वीर पछुआ पौने यानी ब्रेव वेस्टर्लीज या वीर पछुआ पौने। और पचास अक्षांश के बाद इसको प्रचंड पचासा या फ्यूरियस फिफ्टी बोलते हैं। इसके बाद साठ अक्षांश के पास इसको नाम दिया गया भयंकर साठा या चीखता साठा, सिंकिंग सिक्सटी, भयंकर या चीखता, प्रचंड के साथ साथ भयंकर भी आप ले सकते हैं। और ये महाद्वीपों के पश्चिमी भाग को प्रभावित करते हैं। पोलर विंड से मिलने के बाद ये वाताग्र का निर्माण करते हैं और वर्ष भर चक्रवाती मौसमों को जन्म देते रहते हैं। इसके बाद तीस चौथी पवन है आपकी पोलर विंड। क्या है ये? Polar wind. तो पोलर विंड भी हाई प्रेशर से लो प्रेशर। तो पोलर विंड ऐसे चलती है कि ध्रुवों के पास क्या है, ध्रुवों पर आपको क्या दिखाई दे रहा है?
हाई प्रेशर, हाई प्रेशर क्यों है? क्योंकि यहाँ वर्ष भर तापमान की क्या रहती है, कमी रहती है। वर्ष भर तापमान कम रहता है और जब वर्ष भर तापमान कम रहता है तो उच्च वायुदाब, तो उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर क्या करती है, पवनें चलती है। लेकिन यहाँ भी घूर्णन गति के कारण जो डिफ्लेक्शन फोर्स हुआ, कोरियालिस बल आया, कोरियालिस प्रभाव, उसके कारण तीव्रता से, क्योंकि डिफ्लेक्शन फोर्स सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, ध्रुवों पर होता है, शून्य कहाँ होता है, भूमध्य रेखा पर। तो तीव्रता से ये चारों तरफ क्या होती है, एक तरह से कहा जाए कि वो वहाँ से उड़ती हुई जाती हैं और इस और इन क्षेत्रों को प्रभावित करती है। जब इधर चलती हैं, या कहने का मतलब दक्षिण से उत्तर की ओर या उत्तर से दक्षिण की ओर, उत्तरी गोलार्ध में उत्तर से दक्षिण की ओर, बेसिकली ज़्यादा प्रभाव इसका यहीं देखा जाएगा। तो यहाँ आती हैं तो प्रतिचक्रवात को जन्म देती हैं, क्योंकि तापमान को कम कर देती हैं। लेकिन इनको साठ से पैंसठ अक्षांश के पास इनकी मुलाकात किससे हो जाती है, वेस्टर्ली से, पछुआ पवने से। तो वहाँ तापमान अंतर के कारण दो प्रकार के एयर मासेस आपस में मिलते हैं और फ्रंट का निर्माण कर देते हैं। तो इस तरह से ये चार क्या है, परमानेंट पवने हैं या प्लेनेटरी विंड है। कौन कौन है planetary wind? Equatorial westerlies, trade winds, westerlies and polar winds. ये वर्ष भर विकसित होती रहती हैं, लेकिन इनका विकास कहाँ देखा जाता है? सागर सतह पर मूल रूप से, क्योंकि स्थलीय भाग पर परिवर्तनशीलता के कारण ये अपने अस्तित्व को खो देती हैं। तो कई बार पूछा गया कि कहाँ देखी जाएंगी, तो सागर के सतह के ऊपर। लेकिन ये पवनें क्षेत्र विशेष की जो एटमॉस्फेरिक, कहने का मतलब कि जो ग्लोबल एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन को तो नियंत्रित करती हैं, जिसमें प्राइमरी एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन क्या सम्मिलित है, इसके साथ साथ क्षेत्र विशेष की जलवायु को पूर्णतः नियंत्रित करती हैं। और जब क्षेत्र विशेष की जलवायु को पूर्णतः नियंत्रित करती हैं तो संबंधित क्षेत्रों के आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक विकास में इनका प्रत्यक्ष रूप से हस्तक्षेप है। अब देखो इसके एप्लीकेशन की बात मैं कह रहा था कि किस तरह से हमें देखना है। तो जैसे अगर हम बात करते हैं, ये हमारे पास ग्लोब आ गया और ये समझ लिया विषुवत रेखा, सपोज दैट ये विषुवत रेखा, ये उपध्रुवीय पेटी, ये क्या हो गया उपोष्ण कटिबंधीय पेटी, इधर से भी हम इसी तरह से ले ले रहे हैं, और यहाँ पर क्या हो गया, ये ध्रुव हो गया। अब इस बीच में हम एक मानक महाद्वीप लेते हैं, ये ले लिया मानक महाद्वीप, कहने का मतलब लैंड ले लिया ये पूरा का पूरा। मान लो ये क्या हो गया, स्थलीय भाग हो गया। बीचों बीच लिया आपको समझाने के लिए इस तरह से स्थलीय भाग है, महाद्वीपीय भाग है। अब यहाँ हमें पता है ये यहाँ पर एक पवन ऐसे चल रही है, ये क्या है, इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज ऐसे निकल जाएगी, ठीक। तो इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव क्या होता है, संवहनी वर्षा करती है। लेकिन इसके विपरीत ये देखें व्यापारिक पवन, ये क्या है, व्यापारिक पवनें इधर से आई, इधर से आई और यहाँ से क्या हो रही है, दूर चली गई। तो पहले व्यापारिक पवनों की स्थिति को आप देखें, ये क्या है, ट्रेड विंड है। तो ट्रेड विंड्स किसको प्रभावित कर रही हैं, महाद्वीपों के पूर्वी भाग को। ये ध्यान रखें, ये महाद्वीपों का क्या है, ये ईस्टर्न पार्ट है और ये क्या हो गया, वेस्टर्न पार्ट। दोनों जगह ये ईस्टर्न पार्ट हो गया, ये वेस्टर्न पार्ट। तो महाद्वीपों के किस भाग को प्रभावित कर रही है, पूर्व प्रभावित कर रही है, पूर्वी भाग को। तो पूर्वी भाग में यह मानसूनी जलवायु के साथ साथ चीन तुल जलवायु को जन्म देने में अति सहायक होती है और यहाँ से दूर चली जाती हैं। तो ये पश्चिमी भाग जो है, जो तीस पाँच से तीस अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में है, ये शुष्क बना रहता है। यही कारण है, तीन कारण रेगिस्तान के हैं, जो कि दो कारण की चर्चा हमने पहले कर दी थी। उच्च वायु दाब की पेटी जो बैठती है, इसके साथ साथ क्या हुआ, ये दूसरे नंबर पर ये दूर चली जाएंगी और तीसरे नंबर पर क्या होती हैं, यहीं से ठंडी जलधाराएं चलती हैं। ये तीन कारण हैं। तो ये दूर चली गई तो यहाँ पर क्या हुआ, मानसूनी जलवायु, चीनतुल जलवायु पूर्वी भाग में, जैसे कि हमारा पूर्वी भाग, क्लियर। तो अक्सर आप देखते हो कि, कि इस गोला सॉरी इस अक्षांशों इन अक्षांशों के मध्य विश्व की अधिकतम जनसंख्या निवास करती है, क्योंकि वर्षा अच्छी होती है, कृषि उत्पादन अच्छा होता है, तो कृषि के साथ साथ प्राकृतिक संसाधनों का क्या है, यहाँ भरमार है। दूसरी ओर अगर हम बात करते हैं पछुआ पवन, पछुआ पवनों की अगर हम बात करते हैं तो पछुआ पवनें ये हैं, ये देखें इधर की तरफ जाके टकरा रही हैं। ये कहाँ टकरा रही है, पश्चिमी भाग में। तो पश्चिमी भाग में मौसम को परिवर्तित करती है, जैसे चक्रवाती घटना। और <clears throat> इसके बाद ये ध्रुवीय पवनें ऐसे टकराएंगी, ध्रुवीय पवनें कैसे टकराएंगी, ऐसे टकराएंगी, लेकिन इनका ज़्यादा प्रभाव नहीं होता। दक्षिण गोलार्ध में ध्रुवीय पवनों का प्रभाव अंटार्कटिका पर देखा जाता है, तो बहुत ज़्यादा वहाँ वेरिएशन हम इसलिए महसूस नहीं करते हैं कि वहाँ पर क्या इक्यूमेन नहीं है, मानव निवास नहीं है। इक्यूमेन बोलें तो ह्यूमन सेटलमेंट नहीं है, और इनका प्रभाव थोड़ा बहुत यहाँ पड़ता है, लेकिन वहाँ ध्रुवीय क्षेत्र में नहीं, जहाँ एस्किमो लोग रहते हैं वहाँ प्रभाव देखा जाता है, क्योंकि उस समय वहाँ कहाँ इन ध्रुवीय पवनों की प्रभावशीलता के कारण क्या चलती हैं, पोलर विंड्स, पोलर स्टॉर्म चलते हैं, आंधियाँ चलती हैं, लेकिन जब ये मिलती हैं तो यहाँ पर वाताग्र का क्या करती हैं, निर्माण कर देती हैं। तो इस प्रकार से आप देखो कि व्यापारिक पवनें, पछुआ पवनें और ध्रुवीय पवनें आपस में मिलकर या जिन क्षेत्रों से प्रवाहित होती हैं वहाँ की जलवायु और मौसम को पूर्णतः क्या करती हैं, नियंत्रित करती हैं। और इस प्रकार का सर्कुलेशन विश्व में, विश्व की सभ्यता के बसाव के लिए, उनके विकास के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। क्लियर? तो इसको आप कर लेंगे। फिर नेक्स्ट क्लास में कुछ नेक्स्ट आगे हम क्या करेंगे कि जो लोकल विंड्स हैं एंड डे विंड्स, उस पर चर्चा करेंगे, उनके महत्व पर चर्चा करेंगे और वहाँ पर ध्यान रखा जाएगा परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू को। यहाँ भी आप यही करें, इन तथ्यों को समझें और बैक ईयर के क्वेश्चंस पेपर करते जाएं, एमसीक्यू भी करते चले जाएं और रिटन टाइप के भी क्वेश्चंस करते जाएं। इस तरह से आपका ये क्या होगा, ट्रेंड बनता चला जाएगा। आपका एक पैटर्न, खुद अपना एक पैटर्न बनाओगे कि हमें रिटर्न कैपेसिटी कितनी अच्छी तक करनी है, किस प्रकार से करनी है, और मल्टीपल टाइप जो मल्टीपल चॉइस टाइप के जो क्वेश्चन आते हैं उनको कैसे करने हैं, साथ में इंटरव्यू की दृष्टि से या सामान्य समझ की दृष्टि से आपको क्या करना है। क्लियर? तो नेक्स्ट क्लास में हम कुछ अन्य टॉपिक पर आपसे क्या करेंगे, चर्चा करेंगे।